जै श्री क्रिश्णा मेरे ट्रेंज़ तो मैं आपके लिए दोल की वीडियो लेकर आई हूँ और कई दिन हो चुके एक अफता हो चुका तो मैंने डोला की वीडियो नहीं डाली है पुराणी वीडियो डाम लोड थी इसलिए वो डाली थी क्योंकि हमारे परवार में गमी हो ती और मेरे जवान जवान चची अस्वर के लड़के थे वो खतम हो गए थे 40 साल की उमर थी तो मेरी सस्राल गौतव बुद्ध नगर में है तो मुझे वहां जाना पड़ता था डेली तो इसलिए में वीडियो नीडल पाई और मुझे उनका बहुत दुख है क्योंकि उनके परवार में कई मेंबर खतम हो चुके हैं चची असुसर भी हो गए उनके छोटे लड़का को आ रहे थे वो भी कतम हो गए एक लड़का ये बच्चे थे शाधी सुधा इन पर दो बच्चे हैं ये 40 साल की उमर है ये भी कतम हो गए तो इसलिए हम डेली वहां जारते थे और ये शामते पर क्या कर सकते हैं किशी का दुख नहीं बाढ़ सकते तो चलो परसों उनकी तेर्मि हो चुकी है तो चलो हम वीडियो डालते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना आपका बहुत-बहुत धन्यबाद तो चलो शुरू करते हैं तो देखो पहनो ये हमारी वीडियो तीन थापी में आएगी और एक थापी हम इसमें शुरू में मारेंगे दो थापी बाद में मारेंगे और इसमें हम बंद वेस नहीं मारेंगे ये तीन थापी हमारी खुले वेस में होंगी और हमारी सिर्फ एक चाटी आएगी बाद में त हम शुरू करते हैं आपको बताते हैं कि हमारी थापी कैसे आएंगे देखो पहले हम एक थापी मारेंगे इस तरीके से हमें यह तापी मारनी है इस तरीके से हमें गिंती गिंनी है एक, दो, तीन और देखो चांटी हमें कैसे बजानी है दो, तीन हो थापी हमारी लगने के बाद एक उंगली यह मारेंगे एक उंगली यह मारेंगे तीन उंगली यह एक उंगली यह ऐसे चार, चार, चार तो कैसे मारनी है दोनों को मिला के बताती हूं यह डोलक भी हम अनेक तरह की मारते बजाते हैं तो कि इसमें हम चांटी का कही तरह से बदलाब कर सकते हैं यह मैं सिर्फ एक चांटी इसलिए लाई हूँ कि यह आपसे आसानी से आ जाए और एक डोलक चांटी हमारी दूसरी भी होती है तो लाश्ट में ऐसे मार के फिर हम बीज में भी लेते हैं तो पहले में आपको सिर्फ सिंपल की तरह से एक चांटी मार रही हूँ ऐसे मैंने इसलिए एक चांटी में बताई है कि आपसे यह जल्दी आ जाए जब आप इसको सीख जाएंगे तो फिर आप अन्य तरह से या तो हमारी वीडियो देखके शिग लिए खुदब खुद आ पड़ता था इसलिए मेरा गला बैट रहा है इसलिए मैं बोलना ही पा रही हूं तो प्लीज मेरो मेरे को सपोर्ट जरूर करना क्योंकि कई दिन हो गए मैंने वीडियो नहीं डाली शोट बगएर ही डाल रही थी कई दिन से क्या करूं मन नहीं करता था परेशान हो रही थी तो चलो मैंने सोचा मेरे फ्रेंड्स मेरे दोस्ते जो हैं मेरी सहेली मेरी डोलक की वीडियो का इंतिजार कर रही होंगी तो इसलिए तो मैं चलो सपोर्ट जरू करना वेनो मैं आप से यही उम्मीद करती हूं तो मैं आपको मिला के बताती हूँ डोलक हमारी कैसे बज़ेगी दुबारा से देखाती हूँ आपको इधर से इधर देखो कैसे मैं थापी के साथ बज़ाती हूँ पहले हमें इसको मारेंगे फिर तीन उंगलियों को यह तीन उंगलियों हम मारेंगे न फिर हम थापी शुरू कर देंगे तुरंत बात और फिर हम इसको ऐसे ही लगाए रखेंगे डोलक से उंगलियों को यह तीन उंगली मारेंगे इस्पर हम चौती गिंती गिनेंगे 1-2-3 2-3 हम जल्दी किनेंगे और ये उंगली मार के 4 4 इस तरीके से किनेंगे 1-2-3 4-1-2-3 4 तो देखो मैं दुबारा से आपको मेच करके दिखाती हूँ उसके बाद मैं गाने पर आपको मेच करके दिखाऊंगी तो उसके बाद मैं वीडियो को end करूँगी तो चलो मैं फिर से मिलान करती हूँ दो तीन आपको जल्दी बोलना है एक दो तीन चा एक दो तीन तो देखो इस तरीके से हमें मिलान करना है और यह हमें एक चांटी इसलिए लाईयों के आप से जल्दी आ जाए सरल चांटी है और इसमें हमें बीच में मिलान करना पड़ेगा फिर थापी कर चांटी का इसमें बीच में नहीं करना पड़ता पहले हम ये बेस पूरा करने के बाद में फिर हम चांती का बेस मारेंगे ये पूरा होने के बाद में फिर हम थापी का बेस मारेंगे ये पूरा होने के बाद हम ये माने ये बहुत ही आसान वीडियो है आपसे वजल दियाएगी तो चलो मैं आपसे किसी गाने पर मिलान करके दिखाती हूं हमें को जरूरत नहीं सोने ओरे चांदी की हमें को जरूरत नहीं पुलिसी की माला से घले को सजाएंगे हम तो दे दीवाने रादे रादे गाएंगे रादे रादे गाएंगे रादे रादे गाएंगे तो देखो वेनो गाने पर भी मैंने आपको मैच करके दिखाए यह डोला और बहुत ही प्यारी है बहुत ही आसान है पहले यह वाला बेस पूरा करते हैं और तीन धापी मारते हैं सिर्फ इसमें बंदवेस भी नहीं है और इधर इससर फेर चांटी मारते हैं तो मैं बहुत सरल डोलक लेकर आई हूँ आपको यह डोलक कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताना तब तक के लिए हम एंड करते हैं वीडियो को तब तक के लिए जैसीरी कृष्णा